दोस्तों आज का वीडियो बहुत शानदार होने वाला है, क्योंकि अगर आप एक iPad user हैं, आपके पास अगर M1 और M2 वाला iPad है तो उसके लिए एप्पल बहुत गुड न्यूज़ देने वाला है। और ये आपको 23 मई को देखने को मिलेगा, क्योंकि 23 मई को आपके ऐप स्टोर में final cut pro release कर दिया जाएगा और आप आसानी से इसको अपने iPad में इंस्टॉल कर पाइएगा। लेकिन हाँ, अगर आपके पास M1 और M2 chipset वाला iPad है तभी आप इसका मजा ले पाइएगा। तो इससे क्या होने वाला है कि एप्पल को बहुत फायदा होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो Final Cut Pro के लिए बहुत एक्साइटेड रहते हैं, क्योंकि ये जो है सॉफ्टवेयर है बहुत ही प्रोफेशनल लेवल का है, बड़े बड़े क्रिएटर्स इसको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो आप मैक पर इस्तेमाल करते हैं Final Cut Pro और ये जो आपके iPad पर आने वाला है Final Cut Pro, उसमें कुछ अंतर होने वाला है। तो इस वीडियो में दोस्तों यही बात करने वाले हैं कि ये जो Final Cut Pro है ये आपको कितने में देखने को मिलेगा, कब देखने को मिलेगा, इसके क्या क्या खास फीचर्स हैं जो iPad के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया है और मैक से कितना अलग होगा, और कुछ ऐसे स्पेशल फीचर्स हैं जो कि आपको बहुत जानना जरूरी है क्योंकि वो मैक में भी देखने को नहीं मिलेगा। तो ये एक बड़ा अपडेट है, एप्पल जो है इसी अपडेट के लिए जाना जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों अगर आपके पास M1 और M2 chipset वाला iPad है, जैसे कि iPad Pro या कोई भी एयर में भी जो M1 या M2 आ गया है, तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। 23 मई 2023 से ऐप स्टोर पर Final Cut Pro और लॉजिक प्रो दोनों लाने वाला है। तो आज मेनली बात करने वाले हैं इस वीडियो में Final Cut Pro के बारे में। तो ये 23 मई 2023 से आपके ऐप स्टोर में देखने को मिल जाएगा। और अगर इसकी कीमत की बात करें तो ये 499 रुपये पर मंथ से अवेलेबल हो जाएगा। और अगर आप ईयरली सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं दोस्तों तो आपको 5000 रुपया देना पड़ेगा, 4999। एक महीना आपको फ्री ट्रायल देखने को मिलेगा, तो एक महीना आप फ्री यूज कर सकते हैं। इनके पास सिर्फ iPad है, iPad Pro है, उन लोग का जो दुख है वो दूर हो गया। बहुत दिनों से इसकी आशा लगाए हुए थे लोग कि इस WWDC में ये सुधार करने वाला है, ये लाने वाला है, लेकिन एप्पल अचानक से ये न्यूज लाकर सबको अचंभित कर दिया है। दोस्तों ये जो iPad के लिए Final Cut Pro तैयार किया जा रहा है एप्पल के द्वारा, ऐसा प्रोफेशनल लेवल का आपको मैक में देखने को मिलता है वैसा ही है। इसके लिए कुछ स्पेशल फीचर भी इंक्लूड किए जा रहे हैं। चूंकि ये जो है iPad है जो फिंगर पर चलता है और पेंसिल पर चलता है, तो उसका भी खास ध्यान रखा जा रहा है एप्पल के द्वारा कि अगर आप फिंगर से इसको इस्तेमाल कर रहे हैं और एप्पल पेंसिल से इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें क्या क्या ऐसा फीचर डाला जाए कि काफी कन्वीनियंट हो जाए। तो ये खास तौर से इस बात का ध्यान रखा जा रहा है। और ये जो FCP है Final Cut Pro, खास तौर से डिजाइन किया जा रहा है iPad के लिए। इसमें ये भी फायदा आपको होने वाला है कि अगर आप iMovie पर कोई प्रोजेक्ट काम कर रहे हैं, अगर आप चाहते हैं कि इसको Final Cut Pro में काम करें तो बिल्कुल आसानी से इंपोर्ट कर पाइएगा। आप अपने iMovies का प्रोजेक्ट है वो Final cut pro में आसानी से आप मूव कर पाइएगा। स्विच वाला जो सिस्टम दिया गया है वो बहुत ही यूनिक है। पहले मुझे भी लगता था जब मैं आई मूवी पर कोई प्रोजेक्ट काम करता था और जब मुझे final cut pro में काम करना होता है तो कभी कभी ऐसा लगता है कि आईपैड में जो काम कर रहे थे, क्योंकि आईपैड लोग इसलिए लेता है कि कन्वीनियंट हो जाए, सो करके लेट करके किसी भी तरीके से काम किया जा सके। और अगर सिस्टम पर बैठे तो ये चीज जो मेरा अधूरा रह गया है उसको वहां आसानी से इंपोर्ट कर सके। इसके साथ ही साथ आप इसमें HDR content आसानी से व्यूज तो कर ही पाइएगा और उसको एडिट भी कर पाइएगा। ये फीचर जो है final cut pro में आसानी से देखने को मिल जाएगा। तो अब इस आईपैड के नए final cut वर्जन की बात करें तो इसमें कुछ जो नए फीचर्स दिए गए हैं उसमें एक फीचर्स और है कि आप अब आसानी से बैकग्राउंड को रिमूव कर पाइएगा। उसके साथ ही साथ ग्रीन स्क्रीन वाला झंझट अब नहीं रहेगा। और सबसे कमाल की बात यह है कि ये जो है आपका जो मैक है उसमें जो final cut pro हम लोग चलाते हैं उसमें ये फीचर नहीं दिया गया है, तो ये कुछ स्पेशल किया गया है। इससे फायदा ये होगा कि लोग जो है एप्पल की ये चाल है कि लोग आईपैड भी खरीदे ये फीचर्स के लिए। ये बहुत बड़ी फीचर्स है और बहुत बार वीडियो एडिटिंग में ये चीज लोगों को कमी खलती है कि काश ऐसा होता, तो ये फीचर दोस्तों बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलने वाला है। दोस्तों इसके साथ बहुत सारे नए आपको ट्रांजेक्शन और इफेक्ट भी देखने को मिल जाएंगे। और ये जो अपडेट है जो नया final cut pro का, उसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे इफेक्ट जो है आपको नए देखने को मिलेंगे। ऐसा हो सकता है, अनुमान लगाया जा सकता है कि एक अपडेट के द्वारा जो हम लोग मैक में जो FCP चला रहे हैं उसमें भी कुछ नए इफेक्ट और ट्रांजेक्शन जो इसमें दिया जाएगा वो हमारे मैक यूजर्स को भी प्रदान किया जाए। तो दोस्तों ये था वीडियो आज का, ये final cut pro के बारे में, जो कि नया नया iPad Pro जिसके पास M1 और M2 chip और कोई भी iPad का वर्जन जिसमें ये जो दोनों चिप है वो रहेगा, उसको ये देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपके iPad में 8 GB का रैम है तो और बहुत आसानी से चलने वाला है, और इसके एबव है तो और भी अच्छी बात है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह के मैं कंटेंट हमेशा लाते रहता हूँ। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ दोस्तों के पास भी जरूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।